इस्राइल के इरान पर जबावी हमले का इंतिजार पूरी दुनिया कई हपतों से कर रही थी वह बीटे 25 अक्टूबर 2024 को पूरा हो गया इस्राइल ने ताबर तोड़ हवाई हमलों की बोशार कर इरान से बदला चुकता कर ही लिया खुद इस्राइली पीम नेतन्याहू ने वार रूम में बैट कर इस हमले पर अपनी पैनी नजर रखी साथी इरान को चेतावनी विदी की हिसाब बराबर हो गया है अगर इरान इस्राइल के पलटवार पर फिर से हमला करता है तो इसका अंजाम इससे भी खतरना और भयंकर होगा जिसकी कलपना इरान ने भी अपने जहन में भी नई की होगी इस पीच इस्राइली हमले को लेकर इरान को कई देशों का साथ मिलता नजर आ रहा है सौधी अरब के बाद अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ने भी अपना समर्थन जताया है अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ने इरान में सैनट हिकानों पर इसराइली हमलों की निंदा की तालिबान ने कहा कि इसे मिडल इस्ट में हिंसा बढ़ेगी हालाद में काबू होंगे और इरान पलटवार कर इसराइल को सबक सिखाएगा तालिबान की विदेश मंतराले ने कहा कि ये हमले इलाके में हिंसा को बढ़ाने की एक कोशिश है जो इलाके में प्रतिकूल हालाद को जटील और तेज बना रहे है बता दे कि ये कोई पहली बार नहीं है इससे पहले भी अफगानिस्तान ने इरान का समर्थन किया है हमास नेता इसमाईल हानी है हिजबला नेता हसन नसरल्ला की मौत के बाद इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसाईलों से धावा बोला था जिस पर अफगानिस्तान की तालीबान सरकार ने खूल कर तहरान का साथ दिया था तालीबान ने तो यहाँ तक कहा था कि इसराइल एक जालिम मुल्क है मुस्लिमों पर जुल्म कर रहा है इरान ने हमला करके बहुत ही सही कदम उठाया है खास बात यह है कि इरान एक शिया देश है और तालीबानी सुननी है बावजुद इसके अफगानिस्तान ने खुल कर तहरान का साथ दिया गौर्टलेबे के इरान और इसरायल के बीच जंगी हालात के चलते सबसे ज़ादा अफगानिस्तान की तालीबान सरकार को फायदा हो रहा है अफगानिस्तान पर इस समय डॉलर्स की बरसात हो रही है दरसल मिल्लिस्ट में जारी जंग की वज़े से फ्लाइट्स को डाइवर्ट किया गया है लिहाजा इंटरनेशनल फ्लाइट्स अफगानिस्तान से होकर गुजर रही है एशिया और यूरोप के बीच बहुत सारी फ्लाइट्स अफगानिस्तान के आस्मान से जाने लगी है इरान ने बिते एक अक्टूबर को 200 बैलेस्टिक मिसाइलों के साथ इसराइल पर हमला बोला था इसके बाद से कई इंटरनेस्टल फ्लाइट्स अफगानिस्तान से होकर गुजरने लगी जिससे अफगानिस्तान की चांदी चांदी हो गई News Agency Associated Press के मताबिक इरान पर इसराइली हमलों में मरने वालों की संक्या बढ़कर चार पहुच गई है मारे गई समी लोग सैन हवाई ठीकानों से जुड़े थे इन हमलों के बाद इसराइल ने अपनी रक्षा प्रणानियों को हाई अलर्ट पर रखा है इरान ने संयुक्त राष्ट में अपने मिशन के जरिये दाबा किया है कि इसराइल के यूत्त विमानों ने इराकी हवायक शेतर से इरान पर हमला किया है साथी इरान ने इस हमले में अमेरिका के मिली भगत का भी आरोप लगाया है झाल झाल झाल